अर्जुन के अंदर का अज्ञान भी नश्ट हो चुका है क्यासे क्योंकि ज्यान के सिरोत कौन है साक्षात स्रीव भगवान पृष्ण और भगवान चुकि अर्जुन के साथ में है तो अर्जुन के अंदर अज्ञान होने का प्रश्ण ही नहीं उठता लेकिन आगे हम देखेंगे भगवान स्वम कहते हैं अर्जुन से असोचा नानु सोचस्तों ट्रग्या वादांस से भासा से गता सुन ना गता सुन से नानु सोचंती पंडिता अदलब तुम ऐसे पंडितों जैसी बातें करते हो फिर भी किन लोगों के लिए शोख कर रहे हैं वो जिनके लिए नहीं करना चाहिए तो और अभी जब अर्जुन अपने परिवार को दिखेंगे तो बहुत सारी ऐसी बातें करेंगे उससे हमें प्रतित होगा कि अर्जुन अज्ञान के जब अर्जुन का रथ दोनों सेनाओं के मद्ध में पहुंचा और बगवान स्री कृष्ण अर्जुन से कहा कि यह पार्थ दोनों सेनाओं के वीच्व में ला चुका हूं और यहां इकत्र हुए युद्दिक के लिए इकत्र हुए सारी कुरुमों को देखो तो जब कुल दस प्रह के रिस्तेदार मिलते हैं देखने को जिनका वर्णा 26 सिवां 27 में स्लोक में किया गया है पित्रान मतलब पिता पिता महान पिता महान आचारयान भाई मामा पुत्र पोता मित्र सुहिर्दा सुहिर्दा सखीन पौत्रान पुत्रान भाट्रान मातुलान आचारयान पिता महान पितान तो पित्रान किस के लिए कहते हैं पिता के लिए तो पिता कौन था कौरो पक्ष में जो अर्जान के लिए पितातुल्ल था वे थे भूरी सिर्वा कौरों के पक्ष से लड़ रहे थे बूरी सिर्वा कौन थे गुरी सिर्वा संडति के पुत्र और राजा बहलेक के पोते थे पिर राजा बहलेक कौन थे राजा बहलेक महराज शांतनू के बड़े भाई थे तो अर्जुन आता है शांतनू की प्रमपरा में और बहलेक की प्रमपरा में आते हैं भूरिश्रवा तो एक तरह से भूरिश्रवा अर्जुन के लिए पिता की समान है और चाचा लखते हम अम चाता कि सामान होते हैं पिटा महान कौन है, भीश्म पितामय और सौमदत मतलब भूरी शिर्वा पिता के जैसे हैं चाचा है तो, भूरी सिर्वा के पिता सौमदत और भीष्म देव यह दोनों पितामाहिक के जिसे हैं, गिरान्फादर के जिसे, पिर आचारयान में द्रोनाचार्य और किरपाचार, द्रोनाचार ने तो सभी पांदुवों को, साथ ही कौरवों को युद्ध शिक्षदी थी, दनुरुफेद की सिक्षदी थी, किरपाचार कौन थे किरपाचारे दोनाचारी की पत्नी क्रिपी के भाई थे है गर्वारणाचारे करपाचार्य के पहनुई हुए मातुलान मामा कौन कौन थे चल्यंक्सञव और शकुनी यह कि और जुन के मामा लगे भाई कौन थे तो भाई मैं तो दुरियोधन ही भाई थे शाथ ही उसके जो अन विशन रहाँ है भाकि अनलोग भी उसके भाई हुए दुरियोधन विकरन और बागी अनलोग इनका उदान इस्लोक में दिया गया बोला गया है पुत्र कौन थे तो अर्जुन के पुत्र तो नहीं थे कउरोपक्ष में अर्जुन के भतीजे थे भाई के पुत्र मतलब भतीजे तुब भतीजे भी यह सब्लबगा तो अन्य वहां और पोटा कौन हुआ लंगोटा का जो पुट्रा है वह उंका पोटा मित्र कौन है अजभी द्रौनाचार से एक ही आसरम में कोंव पांद्रवन होना शिठ्ष लिए और साथ ही द्रोनाचार का पुत्र अस्वत्थ हम् वो भी इनके साथ में शच्छागिननकर रहा तो गुरुपुत्र के साथ संबन्ध को जाते है तो अस्वाथ्तामा से इनका संबन्ध बित्रवात ही ठाउच्छा. अब प्रश्णी है होता है कि अगर अस्वाथ् haciendo Wallace बित्रवात था तो अस्वाथ्तामा ने क्योंके त्रहुं की तरफ से क्यों कीक्ष क्यों लिए क्योंकि दिनधाचार्य करम उस रिंक के तले दबे हूए थे अब oops क्योंकि द्रोनाचारे उस तरफ थे तो पिर अस्वत्थमा को भी उसी तरफ जाना पड़ा फिर ससुरान स्वसुरान में दुरुपद आते हैं तो सुहरत सब्द वास्तों में दिखा जाए तो सुषरत सब्द उपयोग किया गया है वो भगवान सरी किष्णे के लिए किया जाना चाहिए और भगवान के शुद्ध भगताओं के लिए क्योंकि इनसे बड़ा सुषीन तक संपूर माना समाज का या सभी जीवों का और कोई नहीं हो सकता जासे भागता में कहा जाता है तो जो साधू लोग होते हैं वैश्णव होते हैं उत्तिक्षवा कारूनी का धहरेशाली होते हैं सभी के पृति करुणाम में होते हैं सभी देहधारियों के पृति सुहर्द होते हैं सभी देहधारियों के शुवचिंतक होते हैं सभी देहधारियों में इतने भी जीव हैं अब इन लोगों को देखने के बाद कि इस्थिति क्या बंती है कि अर्जुन को लगने लगता है कि युद्ध करने का जो उनका धार्मिक उनका करतब है वो धार्मिक सिध्धानतों के विरुद्ध है कि अर्जुन ने जो अर्जुन को धर्म का ग्यान था दर्म विशय संबंधी उस उन सिध्धानतों के विरुद्ध उसको युद्ध करना लग रहा था उद्ध करने का करतब कैसे क्योंकि उसको सुद्धी शास्त्रों में अहिंचा के लिए ज्यादा प्रमोट किया जाता है इंसा नहीं करनी चाहिए तो अहिंचा के तत्तों ग्यान की विद्कृति के कारण उसको ऐसा लग रहा था अभी आगे और बताया जाएगा इस लोकों में फिर आता है अद इतना कर सब्सक्राइब को पिता को और अपने बंदू बांदों सभी संबंधियों को देखा तो धीरे-धीरे देखे कैसे अर्जुन की वेंटिलिटी चेंज होगी इअगी हुज द्रुष के लिए फिरे धे करना वmother धीरे-व और अजवरे-धीर西े बीस्में स्लोप में हम ने देखा था था है ंजुन denk दहनुस तीर लेकर रोड़र्ण के लिए तत्पर्थ अहीं तो बीशने स्लोक में जो अरज़न धन्व स्तीर लेकर और रिद्ध करने के लिए तत्पर्थ थे वही अरज़न 46 मेंस लूप मतलब इस सद्याय के अंतिम स्लोक मैं पचीश स्लोक बाद 46 में स स्लोक तर पहुंछते पहुंछते युद्ध करने का विचार त्याग देते हैं स्वयम को कौरवन द्वारा महरे जाना ज्यादा स्रिष्ट समझते हैं तो step by step पर कैसे हो रहा है आगे दिखेंगे हम 28 से 46 स्लोक में अर्जुन की युद्ध ना करने के कारण आती है इसमें कुल चार काराण और जुन ने बताया है तो पहला काराण और जुन देते हैं मित्रों तो था संबंधियों के लिए यह 28 से 30 स्लोक तक तीन स्लोकों में देते हैं पहला कारण देते हैं मित्रों और संबन्धियों के लिए 28 से 30 स्लोक तक लिए तो इसका भगवान खंडन कहां करेंगे दूसरे अध्याय के 11 से 30 स्लोक स्लोक होगा दूसरा कारण अर्जन देते हैं विजाई होने पर भी कोई आनंद नहीं मिलेगा यह कारण देते हैं 31 से 35 तक और इसका खंडन भगवान कहां करेंगे दूसरे क्योंकि पहले अध्याय भगवान डारेक्टली कुछ बोलते नहीं है तो और जुन के जो संका है जो प्रश्ण सुरुगाती प्रश्ण है पृत्म अध्यायके उनका उत्तर भगवान श्री किष्न डारा दूसरे अध्यायाय से दिया जाना प्रार्णाम होता है है मित्र संभधियों को लेकर शंक ऐसका उत्तर भगवान देते हैं सब लोगों को तो मुझे पाप लगेगा एक यह भी करण देते हैं तीसरा करण पाप का भय है तो उसका खंडन भगवान करते हैं दूसरे अध्याय के 33 स्लोक में और 38 से 53 स्लोक तक चौथा करण देते हैं पारिवारिक प्रमपराओं का विनाश हो जाएगा यह 49 नंबर से 43 नंबर तक की श्लोक में देते हैं इसमान देखेगा तो इसका खंडन भगवान दूसरे अध्याय के 45 में 46 में और तीसरे अध्याय के 24 स्लोक में करते हैं अब पहला कारण जो अर्जुन का है कि संबन्दियों के लिए करुणा और परिणामी सारी रिक लेक्षाण अर्जुन के अंदर जो परिवार के सदस्यों को देखा दस्परकार के लगलक लोगों को तो अर्जुन के अंदर करुणा आ रही है एक्चली करुणा नहीं है मोह है लेकिन वह करुणा के रूप में प्रस्फुटित हो रहा है और अर्जुन उसको करुणा का नाम देते हैं कि तौझ 28 सति श्लोक तीन श्लोक में बताते हैं त्रश्टिम स्वेत्छन मेरे मित्र और मिरे संबंदियों को देखकर मेरे सामने विद्य जो स्थित हैं जो युदि करने के लिए तियार है युद्सम समूपस्थित हैं अब अरजुन को क्या क्या सारे एक लक्षन प्रकट होते हैं सीधनती ममगात्रानी मेरे अंग शरीर के अंग थर थर आ रहे हैं अभी मंदिर में प्रात्य कालीन जो भागवतम कच्छा चलती है उसमें कुछ दिन पहले ही हम नहीं देखा था महराज परिक्षित जब कल्योग को मारने के लिए तलवार निकालते हैं तो हां पर भी शिधनती सब्द का प्रियोग होता है कि कल्योग थर-thर काम ने लगता है तो शिधनती का अर्थ होग थर-thर डर के मारे काम ने लगना है दूसरा मुखम चा परी सुष्यति मुख सूखने लगा है जब ऐसी परस्तिती बनती है जो एकदम भयानक हो भयावभ हो सुड़नली हमारे सामने आ जाती है तो यह सारे लक्षन स्वता ही प्रिकट होने लगते हैं तो अर्जुन के अंदर भी वही सारे लक्षन प्रिकट हो रहा है कि वैसे तो अर्जुन युद्ध करने के लिए आये थे और यह जो लक्षन प्रिकट हो रहे हैं यह डर के कारण नहीं हो रहे हैं मतलब ऐसा नहीं है कि उनको लगत आए कि हम इंसे युद्धार जाएंगे तो हम नहीं लड़ना चाहिए इसलिए भाग चलो बलकि ज अर्धार प्रिश्षटाई मेरा मुझ्शूक्राइब बिफ्षुस्चे शरीर में मेरा कुछ शरीर काम रहा है रोम हर्स जायते मेरे रोंग ठेंख़ए हूरे हएं प्रण सते हस्ताथ मेरे हाथ से गांडिव जो धनुस है वह सरकता जा रहा है किसका जा रहा है तो अक्षे वह परीदेशते तो चाज मेरी जलने लगी है तो यह में मेरा मन अब ध्रमित हो रहा है मुझे चक्कर आ रहे हैं इसे कर सकते हैं कि इस्तिति वह वह क्या सिचुएशन होगी जब अजुने भगवान से सारी अपने सारी एक लेक्षान स्वह में ही बोल कर बता रहे है दिखतो रहे ही होंगे भगवान को तो अर्जुन भगवान को केशव यहां पर सम्मोदित कर रहे हैं और पहले जैसा कि माधाव कहा था तो केसी असुर का बद करने वाले हैं केशव मुझे तो केवल अमंगल के कारण दिखाई दे रहे हैं मतलब यह जो सारे लक्षन अर्जुन के सारी प्रिकट हो रहे हैं अमं अमंगल तो होना नहीं चाहिए तो फिर अमंगल के लक्षन क्यों प्रिकट हो रहे हैं कि अर्जुन भगवारे के सामने ऐसी बात रख रहे हैं और इसके साथ ही दोनों सेनाओं में जो सैनिक थे अर्जुन के हिर्दय में करूना उत्पन हो रही है हाला कि उन सेनों को व्यक्तिकत रूप से तो अर्जुन नहीं जानते होंगे सभी को लेकिंन अर्जुन को इस बात की कलपना करके ही उनका हश्य द्रवित हो रहा था उनको लग रहा हा था कि युद्ध में ये विल्चारे सेने कहने भी जाएंगे जो इशू है युद्ध का वा हम लोग का ब्यूचल कॉन्फ लिक्ट है परपर्टी को लेके यह हमारा जो mutual family conflicts हैं, उसके कारण यह बेचारी सेनिक दोनों से नहों के क्यों मारे जाएं, तो यह बात अर्जुन को यसी लग रही थी, और यही बात सामाने तोर पर समाज में बहुत सारे लोगों को लगती, कि महाभारत का जो युद्ध होगा, वो दो एक परिवार के दो पक्षों को लेकर, दो पक्षों के बीच में कुछ प्रोपर्टी को लेकर, कुछ राज्य को लेकर, कुछ वस्तूहों को लेकर, आपस में mutual conflicts था, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता है, तो भगवान आगे उसका खंडन नहीं कर पाते, लेकिन आगे जो हम देखेंगे, बगवान उसका खंडन करते हैं, अर्जिन जितने भी एक्सक्यूज रखते हैं, बगवान के सामने, बगवान सरी किष्ण है, एक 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 एक्सक्यूज को, तीन, दिन, चार, चार, दसदर सिचलों में, पुरा नल इंवाइट कर देने हैं तो हम वास्तों में दिखा जाए तो भगवान स्री कृष्णी की इच्छा से ही अर्जुन मानसेक रूप से ऐसा कमजोर हो रहे थे और ऐसा दूसरा कारण यह भी है कि अर्जुन को अपना वास्तिविक स्वार्थ पता नहीं था उससमार बहऄं के द्वारा अध्पन किया गया अज्ञान के करांण ताज उन अपना वास्त विक तो जो जिससे उनकी वास्तों संतुष्ठी मिलेगी कि सूक्या था भगवान की संतुष्ठी और निवित निवित बनना है वाकि इन सारे लोगों में पहले ही उनको मार चुका हूं तो दूसरा करण पहला करण अद्युन ने बता है अपने परिवार संबन्दियों के लिए प्रेम, दूसरा करण, विजय से किसी आनंदगी अपेक्षा ना करना, माल दीजिए अगर जगडा करते भी नड़ाई उद्ध करते भी हैं, और हम जीत भी जाते हैं, तो हमें कोई आनंदगी प्राप्ती नहीं होगी, ऐसा अरजुन का मानना था, उसके पक्षमें अरजुन क हम कह रहे हैं, 31st to 35th verse में, ना चा स्रेव अनुक श्यामी हत्वा स्वजनम आहवे, ना कांग छे वजयम कृष्णा, ना चा राज्यम सुखानी चाथ, मुझे कोई अच्छा ही नहीं देखती इसमें, इसमें अपने ही सुजनों का बद करने से, क्यालाब, और मुझे किसी प कह Оль kissasar में वॹ्ति कोई भी व्ति जितने भी कर्म करता है, सुवै से शाम तक पाप करता है, जो भी करता है, बाहर निकलेगा तो पापुण्ह होंगे ही, जितने भी परियास करता है, जितने भी महनत करता है, वो किस लिए करता है? अपने परिवार जनों के भःण कोशन के लेगा पुछ एगर लेगा ने पूर्फे प्राप्त करेंगा ब्लंद हासिल करेंगा अचीडमेंट कुछ लेगा तो शेयर किससे करेगा कि अब खुछ अपने लोगों से अपने अपने परिवार यूपूर्ण से अपने मitra बंध हों तभी उसका आनंद हूं मना सकता है लेकर अरजुन का कहना यह है कि मान ली चेहर फिर मैं इंद सभी को मार देता हूं औह फिर मैं जीत भी गया कि एसी विज्जय किस काम की क्योंकि विज्जय का फिर मैं उत्सव किसके साथ मनाऊगा मेरे अपने बन्लूं को तुम्हें मार चुका हुगा को विझय Wait Yeah, TikTok मनाने के लिए मेरे साथ कोई कंपनी देने के लिए भी तो होना चाहिए कि कल्पना कीचिये संसार में सर्फ हम अकेले रह जाए संसार के सारे सारे वैक्ती सब समाप्त हो जाए सर्फ एक वैक्ती ति वैचे वह स्र वाचें तो वैसे तो दिखा जाये हैं तो पूरा चंशार हमारा हो गया हम किसी की प्रॉपटी पर क्लेम क्या करना हो भोग हमारे लिए क्योंकर को जब दूसर्वेक्ति हमको रोकने वाला है ही नहीं चंशार में लेकिन इस अवस्थाम में कितने दिन तक आनद्द रह पाएंगे वास्तोमें किसी वस्तू करते हैं तो जो आनन्द होता है वो हमiet लोगों से मिल बाटके सिर करने में भी उसका better मिलता है यह बात अलाग review कई बार हम सिर अपना मानने के लिए जो हमारी द्रश्टी है वह कितनी व्यापक है ह है सएक dough मानते कुछ थोड़ा सा और अपने रिस्टेनाति वालों अपना मानते हैं कुछ अपने महल्ले वालों को कुछ अपने सहर और कुछ अपने डेस को अपना मानते हैं है कर हाँ जाता है अचांव मैं I am Nija Parovriti Gagnalamal लगोचेप साम। यह मेरा है, या तुम्हारा है या किसी और का है। इसकी лиगा कौन करता है लगोचेत साम। जिनकी चेपना लगो होती है। छोटी बुद्धि वाले लोग। उघी सोचववाले लोग वसुदेव कुटमुकम उदार चरिता नाम उदार चरिता वाले लोग जो होते हैं वो कैसे होता है व्य दार होता है के अगर विज्वन भी जाती है तो इसका का हम आनंद नहीं मना पाएंगे यह 31 में से लेकि 35 तक इस लोग में अर्जुन को बोलते हैं और इसका खंडन भगवान कहां करेंगे कि दूसरे अध्याय के 31 से 37 में स्लोग में फिर आगे आता है अर्जुन को फिर लगता है कि चलो मान लीजे भगवान के कहने पर हमने इनको मार भी दिया जीत भी गए और आनंद के लिए लोग ना भी रहे तब भी ठीक है चले लेकिन इन लोगों को इतने अर्जुन को हमारे जो बंदु है त्रेष्ट जन है सम्मानी लोग है भी सम्पिताम है जैसे लोग है दुरुनाचार हमारी गुरु है अब गुरुन हत्तोअ इमाहान भावान शलूप भगवान से कहते हैं अर्जुन को पीटामे आगे तो इन लोगों को मानने के बाद पाप कितना लगेगा अब पारे संसार में क्या कहेंगे लोग अर्जुन ने अपने ही परिवार के वरस्ट जनों को उनका बद किया अपन गुरुन हत्तोअनि महान महान भावन तो अगर हम ऐसे आत्ताइव को बद करते हैं तो हमें पाप लगेगा इससे हमें क्या लाव होगा है मादाव अपने ही कुटम्वीओं को मार कर हम कैसे सुखी रह सकते हैं तो इसमें जो आतिताई सब्द प्रयोग किया है उनको आतिताई क्यों कहा है अरजुन ने सास्त्रों में अच्छा प्रिकार की आतिताई बताएगे हैं मनुश्मृति में एक विश्देने वाला अगर कोई व्यक्ति है में जहर देता है जहर देकर हमें मानने का प्रयास करता है तो आत्रताई है दूसरा घर में अगनी जलाने वाला अगनी लगाने वाला तलब कोई हमारे घर में आग लगाने का प्रयास करें तीसरा घातक हफ्यार से अक्रमन करने वाला अल्टिमेट्री वह हुआ कि हमारे प्राण हरने के और चट्वा परा इस तरीका अभर्ण करने वाला सास्तर में कहा गया है मनुश्मिर्थ में कहा गया कि इन छे लोगों का तुरंत वद्ध कर देना चाहिए तो एक्चुली जिस कॉंटेक्स में उन्हें कहा गया है वह पॉलिटिकल अर्थशास्तर के उद्धिश जैसे चानक के ने अर्थशास्तर पुस्तक लिखी है अर्थशास्तर का मतलब जो बुक है उसमें अर्थ से संबंदित कोई वस्तु नहीं है मतलब वह इकोनोमिक्स की बुक नहीं है वो पॉलिटिक्स की बुक है राजनीती की किताब है तो अर्जुन कहते हैं कि मान लीजी अगर मैं इन लोगों का बाद कर भी देता हूं तो धर्म सास्तर के विरुद्ध है तो राजनीती को इंसान ही करनी चाहिए छमा कर देना चाहिए वास्तों में इनको हत्या करने से हमां पाप लगेगा और राज्य के लिए यह क्या यूद्ध करना राज्य तो आइस्थाई होता है हमारा श़ीर ही आइस्थाई यह जो आत्मपरमत्वा ग्यान है अर्जुन को पहले से था क कि लोग मरते हैं जन में लेते हैं कि उसके बाद हम चौथा कारण देखें तो कुल नास के हानिकारक प्रभाव कि मालेजिस पाप से भी मुक्ती मिल जाती है इसका प्रहश्यत करने के सास्त्रों में प्रहश्यत भी बताया गया है तो फिर जो कुल नास हो जाएगा तो उसके क्या-क्या हानिकारक प्रभाव होगी तो उसमें अर्जुन बताते हैं प्रश्यंति कुल धर्मा कुल का नास होने से कुल की परंपरा नस्ट हो जाएगी अधर्म अभी भवति उससे क्या होगी अधर्म विरद्धी होगी प्रदुस्यंति कुल अस्त्रिया की स्त्रियों का दूसर्ण होता है और उससे क्या होगा वड़न संकर चाती मिश्रन संताने उत्पन होगी तो परंपराएं नस्ट होने से अक्चुली वास्तों में अगर मुझे से प्रैक्टिकली देख हैं तो समाज में जो हमारी परंपराएं होती हैं ट्रेडिशन होते हैं कुछ जाता तर उसको आगे बढ़ यह दो कि नो सब्सक्राइब करने के लिए जादा पड़ोजि बहुत जो धू फ्लोस्पीटनीकम क्यों कि यह लोग भर में रहते हैं प्र pandem pensal के बीच में ही रहते हैं परिवार के बीच में रहते हैं लेकिन लेकों समाने तवर क्या होता है पधन्न ऑ पारजन के लिए लो रहता है कि सामने वाला हमें चीट तो नहीं कर रहा तो इसलिए बहुत ज़्यादा एनलेटिकल हो जाते हैं तो माता हैं बहुत असानी से स्विकार कर लेती हैं बगवान की वक्ति को और पारिवार एक परंपरा हैं हमारा सब्वता की कल्चर है यह सारी चीज़ें भी माता हो इसको आगे बढ़ाने में माताओं का विश्य शिव्दान देता है तो जब जाती मिश्रित अवांची संताने उत्पन होंगी तो क्या होगा एक तो नरक कभए पतंती पित्रों को पिंडदान कोन करेगा जल कोन देगा जाती धर्म कुल धर्म सब कुछ नश्ट हो जाएगा इस तरह से अर्जन चार कारण बताते हो चारों कारण के खंडन कि इस पहले अध्याय के वीशमें स्लोक में अर्जन धनुस और तीर लेकर युद्ध करने के लिए उद्धत थे और चालीशमें स्लोक तक आते आते इस प्रकार कहकर अर्जन अपना धनुस बान एक और रख दिया अर्जन और सोक संतप्त चित्त से रथ के आसन पर बैठ ग खड़े थे हाथ में धनुस और तीर लिए हुए थे अब 25 लोगों को देखने के बाद उनकी मनुदसा यह हुई कि उन्होंने अपना धनुस और साइड में रख दिया और स्वयम रथ में पैठ गए पूरी तरह से नहीं निस्चित कर लिया कि आप यह उतर नहीं करने वाद तो अब आगे दूसरे द्याय में बगवान फिर इनको यह सारे पॉइंट्स जोनों दिये हैं इनको कि खंडन करेंगे इनका और वह हम अगली कच्छा में देखेंगे समय अभी 6 मिनिट बचे हैं अगर किसी का कोई प्रश्ण है तो पूस सकते हैं अच्छा कुछ लोगों ने जो कुरूप पे डाला है तो बुकलेट में अगर कोई भी कहीं मिस्प्रिंट है तो उसमें किंतित होने की आवश्चता नहीं है फाइनली जो एक्जाम के लिए क्वेश्चन पेपर बनेगा वो बुक के रिफ्रेंस से ही बनेगा कुस्चन सेम रहेंगे बुकलेट से 70 परसंट कुस्टन लेकिन जो रिफ्रेंस उसमें बुक का लिया और वेलिएशन के लिए जो आंसर लिए जाएंगे वह भी भगवत गीता बुक से ही रिफ्रेंस लिया जाएगा तो अगर कहीं कोई मिस्प्रिंट है तो उसमें चिंता करने की आवशकता नहीं है बुकलेट में हर प्रिश्चन के बाद ड्रैकेट में उस प्रिश्चन का सं मंद किस स्लोक से है वो लिखा हुआ है तो भगवत गीता में उसका रिफ्रेंस हम ले सकते हैं हरे कुछ प्रिश्चन हो तो अभी पूछ सकते हैं चार से पांच मिनिट है इसके बाद आटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाए गया है और अगर बाद में किसी के बने प्रिशन आते हैं तो गुरूप पर डाल सकते हैं है किसी के कुछ किसी कुछ प्रिशन आते हैं अच्छा और जैसे क्लासेश थे हमें लेही रहें बुकलेट भी आप लोग पढ़ेंगे लेकिन इसके साथ ही मेरा नुरोध है आप सबी से आप लोग कृपया भागवत-गीता अवश्य पढ़ें भागवत-गीता कि इंट्रोडक्शन से लेकर लास्ट चेप्टर के लास् सब्दार्थ दिया हैं सब्दार्थ भी पढ़ें अनुवात पढ़ें उससे हमारी डीप अंडर्स्टेंडिंग जाएगी त्यूंकि भगवत-गीताम किसलिए पढ़ रहे हैं कि 11,000 रुपे का पुरुष्कार लेने के लिए नहीं इस ज्यान में पारंगत होने के लिए नहीं इस लोग रठने के लिए नहीं किसी दूसरे को सुनाने के लिए नहीं बलकि इसका लाब अपने जीवन में स्वें के लिए लेने के लिए हुआ कि लोक करना कहां पर क्या है किस चिज़के कितने प्रिकार है ये सब इसलोक हो जाएगा सब कुछ मशीनी हो मैं में सारा अगर हम डाटा प्रोसेसिंग कर दें प्रोग्रामिंग कर दें लेकिन इसका तात्पर यह नहीं है कि कंप्यूटर भगवान का भग्त बन गया है तो कृपया सब भी लोग पुर्णा भगवत गीता पढ़ने का प्रयास करें को पुछ रहा है कर अ हरे कृष्णा गिदंतरा स्रीमत भगवत गीता की जाए जगत गुरुष्ण पुरुपाद की जाए अ हरे कृष्णा प्रभी अ हरे कृष्णा अ हरे कृष्णा प्रभी लोगवत अ कृष्णा झाल झाल